स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं जनता टीवी और मैं हूं आपके साथ अभिषेक। खबरों का रुख करेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज मेरठ के सिवाल खास पहुंचे, जहां पर प्रभावी मतदाता संवाद कार्यक्रम को संबोधित किया। सीएम योगी आदित्यनाथ ने अपने संबोधन की शुरुआत आज पेश हुए केंद्रीय बजट से ही की है। योगी ने बजट को देश के 135 करोड़ जनता के लिए लाभकारी बताया। कहा कि चुनाव से पहले लोग अगले बातें करते हैं और चुनाव घोषित होने के बाद और कुछ बोलने लगे हैं। डर के कारण प्रत्याशी बदलने लगे, दंगाइयों के मुंहतोड़ जवाब देना होगा और दम भी है। किसान परेशान था, नौजवान को नौकरी नहीं है। इसके बाद मुख्यमंत्री ने सिसौली में भी संवाद कार्यक्रम को संबोधित किया और कहा कि हमारी सरकार ने मेरठ के 1 लाख किसानों का कर्ज माफ किया है। योगी ने लोगों से पूछा, आपने 5 साल में कोई दंगा देखा क्या? तीसरे दिन दंगा होता था, क्या दंगा कराने वाले को वोट देंगे? जब संकट था तो लड़कों की जोड़ी गायब हो जाती थी।
केंद्रीय यूनियन बजट को प्रस्तुत करने के लिए हम प्रधानमंत्री मोदी जी का आभार व्यक्त करते हैं, केंद्रीय वित्त मंत्री जी का आभार व्यक्त करते हैं और उत्तर प्रदेश को खासतौर पर इसका सर्वाधिक लाभ होना है, क्योंकि देश का सबसे बड़ी आबादी का राज्य है उत्तर प्रदेश, सबसे युवा ज्यादा युवा उत्तर प्रदेश में, तो सबसे ज्यादा मकान भी यूपी को मिलेंगे और सबसे अधिक युवाओं को यूपी के ही नौकरी भी मिलनी है। और इसके लिए हम प्रधानमंत्री मोदी जी का अभिनंदन भी करते हैं। ये चुनाव हम सबको बहुत सारी चीजें कह दे रहा है। चुनाव के पहले लोग अलग बात करते थे, चुनाव के प्रत्याशी घोषित होने के बाद लोगों ने दूसरी बात करनी प्रारंभ कर दी और कुछ लोगों ने तो प्रत्याशी घोषित होने के बाद वे इतने भयभीत हुए कि उन्होंने अपने प्रत्याशी भी बदल करके यहां पर पूरे समुदाय को एक बार फिर अपमानित करने का काम किया था। अभी मुजफ्फरनगर के दंगों के घाव शांत नहीं हुए थे कि प्रत्याशी बदल करके उन्होंने साबित कर दिया कि जब भी उनको अवसर मिलेगा तो किसी दंगाई को और किसी पेशेवर माफिया और अपराधी को संरक्षण देने में उनको कोई शर्म नहीं आने वाली, कोई निर्लज्जता नहीं होने वाली है। आपने 5 साल में कोई दंगा देखा? पहले तो हर तीसरे दिन दंगा होता था। क्या दंगा कराने वालों को वोट देंगे? बेटियों की सुरक्षा के लिए खतरा बने हुए लोगों को वोट देंगे? कोई स्वाभिमानी समाज अपनी बेटी और अपनी बहनों की सुरक्षा पर खतरा बने हुए तत्वों को कभी समर्थन नहीं कर सकता है। और जब संकट था तभी दो लड़कों की जोड़ी गायब थी। केवल भारतीय जनता पार्टी की डबल इंजन की सरकार दे सकती है सुरक्षा के लिए, तो ये सपा की टोपी ही खतरा है।
इनकी जो ये लाल टोपी है ना, इसको रेड अलर्ट प्रधानमंत्री जी ने वैसे ही नहीं कहा, एक खतरा है सुरक्षा के लिए, खतरा है। इस लाल टोपी का मतलब दंगा, इस लाल टोपी का मतलब हिस्ट्री सीटर, इस लाल टोपी का मतलब राह चलते हुए नागरिकों के साथ राहजनी, इस लाल टोपी का मतलब किसानों के खेत से ट्यूबवेल और वहां के पंपिंग सेट का चोरी हो जाना।
तो यूपी विधानसभा चुनाव में नेताओं के बीच जुबानी जंग भी अब तेज होती जा रही है। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर हमला बोला है। अखिलेश ने ट्वीट कर कहा कि बाबा सरकार में महामाफिया राज है। लखीमपुर के किसानों की हत्या, हाथरस की बेटी के साथ हुई अमानवीयता, गोरखपुर हत्याकांड, इनामी अपराधी का खेलना सरेआम, फरार पुलिस कप्तान और अन्य जघन्य कांड जनता भूल नहीं सकती। झूठ बोलने भी की एक हद होती है। भाजपा में जो जितना बड़ा उतना बड़ा उसका झूठ। वहीं प्रयागराज में माघ मेले का सबसे बड़ा स्नान पर्व मौनी अमावस्या है, जिसमें ब्रह्म मुहूर्त से ही संगम की त्रिवेणी में स्नान शुरू हो गया। मौनी अमावस्या पर मौन रहकर स्नान और दान का विशेष महत्व होता है। ऐसा माना जाता है कि संगम में मौनी अमावस्या पर स्नान और दान से मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस पर्व पर 40 से 50 लाख श्रद्धालुओं के आने का अनुमान लगाया गया। वहीं मौनी अमावस्या को लेकर मेला प्रशासन ने व्यापक तैयारियां भी की रही। जानकारी के मुताबिक सोमवार को ही देर शाम 50 लाख श्रद्धालुओं ने डुबकी लगाई थी। इस पर्व पर मेले के पांचों सेक्टरों में हर सेक्टर में 4 एसडीएम को बतौर मजिस्ट्रेट तैनात किया गया। उनके ऊपर एक एडीएम स्तर का अधिकारी लगाया गया। रेलवे स्टेशन और रोडवेज बस अड्डे पर भी एसडीएम स्तर के अधिकारी तैनात किए गए हैं। मेले में पहले से बनाए गए 16 एंट्री गेट को बढ़ाकर 21 गेट कर दिया गया। वहीं कोविड को देखते हुए हर एंट्री गेटों पर 10-10 सदस्यीय स्वास्थ्य विभाग की टीमें भी तैनात की गई। ये टीम बाहर से आने वाले श्रद्धालुओं की थर्मल स्कैनिंग कर रही है। साथ ही मास्क न पहनने पर उन्हें हिदायत देने के साथ ही मास्क भी बांटा जा रहा है। केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान के प्रयास से मुस्लिम समाज के करीब 1000 लोगों ने सोमवार को उनके आवास पर पहुंचकर बीजेपी की सदस्यता ग्रहण कर ली। इन लोगों ने मुजफ्फरनगर की सभी 6 सीटों पर बीजेपी की जिताने की बात कही। वहीं बालियान का कहना था कि प्रदेश में पिछले 5 साल में हुए काम के आधार पर बीजेपी को सभी जाति और धर्मों के लोगों का वोट मिलेगा और प्रदेश में एक बार फिर से बीजेपी की सरकार बनेगी। इस अवसर पर पूर्व प्रमुख चरथावल सलमान जैदी ने कहा कि उनके साथ सैकड़ों लोग केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान की आवास पर आए हैं। संजीव बालियान जी ने मुझे पूरा स्नेह और आशीर्वाद दिया। मेरे सैकड़ों समर्थक बीजेपी को चाहने वाले लोग हैं। उन्होंने कहा कि राष्ट्रवादी विचारधारा, भयमुक्त अपराध मुक्त देश और प्रदेश, घर घर राशन, महिलाओं की सुरक्षा और 3 तलाक पर कानून बनने के बाद उनकी सोच भी बीजेपी की विचारधारा से मिलती है। साथ ही जैदी ने कहा कि हम चाहते हैं कि मुजफ्फरनगर की सभी 6 विधानसभाओं में चरथावल विधानसभा से बीजेपी प्रत्याशी अधिक से अधिक मतों से जीते।
क्योंकि एक काफ़ी संख्या में लोग आए जो आपसे। दरअसल ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करने के बाद जनपद में माननीय मंत्री का स्नेह मुझे प्राप्त हुआ है और जनपद में किसी विशेष समुदाय नहीं, सभी समुदाय में सारी हिस्सेदारी है भारतीय जनता पार्टी की। और ख़ास करके जो अल्पसंख्यक समाज है वो पिछले काफ़ी समय से भारतीय जनता पार्टी को वोट करता रहा है, लेकिन विपक्ष उस सारे वोट को इस प्रक्रियाओं से समाप्त करता है कि उसकी गिनती न की जाए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी सब बुद्धिमान लोग बैठे हुए हैं, पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, पूरी पृष्ठभूमि को समझते हैं, उन्हें मालूम है कि अल्पसंख्यक हमसे जुड़ा हुआ है। लेकिन पिछले वर्षों के मुकाबले जो 2022 का चुनाव है, इसमें बड़ी हिस्सेदारी अल्पसंख्यक समाज द्वारा की भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
और दूसरी बात, कोई एक जाति और धर्म से कभी सांसद और विधायक आप नहीं बन सकते, सबके सहयोग से बनते हैं।
अरे बहुत कसर।
और जब राजनीति करनी है तो मैं तो सबके बीच में जाता हूँ, सभी मेरे अपने हैं।
जैसे जैसे यूपी चुनाव नजदीक आ रहा वैसे वैसे चुनावी तापमान भी बढ़ता जा रहा। वहीं आज राष्ट्रीय महामंत्री अरुण सिंह आगरा पहुंचे और ऐसे में हमारे सहयोगी प्रदीप रावत ने राष्ट्रीय महामंत्री अरुण सिंह से खास बातचीत की है, सुनिए।
Uttar Pradesh का रण सज चुका है, सभी राजनीतिक दलों ने अपने सिपाही तैनात कर दिए हैं और इस समय हमारे साथ है भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री और राज्यसभा सांसद अरुण सिंह और आगरा में ब्रज में आए हुए हैं और लगातार भाजपा तूफानी दौर में अपने स्टार प्रचारकों को भेज रही है। सर, क्या लग रहा है Uttar Pradesh को लेकर इस बार?
देखिए, सभी को, मुझको नहीं सभी को यही लग रहा है और मुझको लगता है मीडिया को भी अब ये लगने लगा है कि भारतीय जनता पार्टी की एक तरफा विजय होने वाली है। हवा चल रही है, लोग शांति व्यवस्था चाहते हैं, लोग जंगल राज नहीं चाहते, गरीब है, किसान है, सभी भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं और 300 से अधिक सीटें हम भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है।
कल योगी जी आए और मंच से उन्होंने कहा कि लाल टोपी खून से रंगी हुई है।
देखिए, अगर 2017 से पहले जिन्होंने देखा है किस प्रकार से डॉक्टरों की हत्या होती थी, किस प्रकार से अध्यापक की हत्या होती थी, किस प्रकार से थाने जलाए जाते थे, तो अवश्य रूप से उस समय की स्थिति यही थी। और कभी भी मैं कहूँ कि अखिलेश जी तो कभी भी सीरियस नहीं रहे, सिकचिल्ली जैसी बात करते हैं। कभी भी देखिए आप, नॉन सीरियस व्यक्ति है,
तो लेकिन अखिलेश कहते हैं कि आपने 100 से अधिक अपराधियों को उतारा है मैदान के अंदर
कोई नहीं होता। अखिलेश जी ऐसा करते हैं, गलत करते हैं।
है। तो कितनी सीटें आ रही हैं सर?
300 से अधिक, 300 से अधिक, हाँ।
300 से अधिक सीटें आ रही हैं, ये कहना है राष्ट्रीय महामंत्री अरुण सिंह का। अब देखने वाली बात होगी कि प्रथम चरण के अंदर जो 58 सीटें हैं उन पर भारतीय जनता पार्टी कितनी सीटें विजय प्राप्त करती है। ग्राउंड जीरो से प्रदीप रावत, जनता टीवी, आगरा।
Uttar Pradesh के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी फिर से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के चेहरे को आगे करके चुनावी रण में उतर चुकी है। लेकिन कैसे योगी आदित्यनाथ 26 साल की उम्र में सांसद और 45 साल की उम्र में देश के सबसे बड़े सूबे के सीएम बने? आखिर कैसा रहा महंत योगी आदित्यनाथ का राजनीतिक सफर? अजय सिंह बिष्ट से सीएम योगी आदित्यनाथ कैसे बने? रिपोर्ट देखिए। चलिए हम आपको बताएंगे कि देश का बही खाता कैसा रहा, क्योंकि आज बजट पेश हुआ है। यूपी Uttarakhand सहित देश के 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। वहीं इस दौरान केंद्र सरकार ने किसानों को लेकर आम बजट में एक बड़ी घोषणा कर दी है। किसान आंदोलन का केंद्र रही एमएसपी को अब केंद्र सरकार ने सीधे खातों में देने की बात कही है, क्योंकि यूपी में बीजेपी पर अपना सत्ता बचा पाने का दबाव है। ऐसे में बता दें कि केंद्र सरकार की ओर से कुल 23 फसलों पर एमएसपी दी जाती है। इन 23 फसलों में धान, गेहूं, बाजरा, मक्का, ज्वार, रागी और जौ वाली अनाज फसलों पर एमएसपी है। सरकार ने बजट में 163 लाख किसानों की 1208 मीट्रिक टन गेहूं और धान खरीदने का लक्ष्य वित्तीय वर्ष में रखा है, जिसके तहत किसानों के खातों में 2.3 लाख करोड़ रुपए भेजने की घोषणा वित्त मंत्री ने आज संसद में की है। तो बता दें कि देश का आज बही खाता आया है, बजट की बड़ी घोषणा हुई है। नल से जल योजना के लिए 60,000 करोड़ रुपए आज बजट में पेश किया गया है। वहीं फसलों के लिए या कहें कि किसानों के लिए भी एमएसपी पर आज बजट पेश किया गया है। अगर बात की जाए तो टैक्स में कोई छूट नहीं दी है, हालांकि कॉरपोरेट टैक्स में थोड़ी छूट दी गई है, 18% से 15% किया गया है। बजट 2022 को लेकर हर कोई अपनी प्रतिक्रिया दे रहा है। विपक्ष बजट को लेकर सरकार को घेरने की कोशिश कर रहा है तो पक्ष बजट को बेहतरीन बोल रहा है। वहीं बीजेपी नेता ब्रजेश पाठक का क्या कुछ कहना है, सुने।
इस वक्त हमारे साथ ब्रजेश पाठक जी हैं। ब्रजेश जी, आज बजट पेश हुआ है, इस पर क्या कहेंगे?
बजट बहुत ही रोजगारोन्मुखी है और जनता के लिए सेवा वाला बजट है। सभी वर्गों का ध्यान रखा गया है ग्रामीणों का, किसानों का, नौजवानों का, महिलाओं का, सभी का बहुत ध्यान रखा गया और उत्तर प्रदेश के लिहाज से बहुत अच्छा बजट है।
सर, एमएसपी पे भी सवाल उठा कि एमएसपी तो आप दे रहे हैं लेकिन कानून तो बना नहीं दिए।
दरअसल वो विपक्ष विभिन्न प्रकार की बातें करता है, वो आधारहीन है, उसका कोई मतलब नहीं है।
ये थे ब्रजेश पाठक जी। ब्रजेश पाठक जी का साफ तौर पर कहना था कि विपक्ष का काम ही है कि वो आधार बनाता है विरोध करने का, बाकी कोई वजह नहीं है। बाकी हमारा जो बजट है वो सभी समाज के हित का ध्यान रखा गया है। कैमरामैन अमन के साथ मैं जया सिंह, जनता टीवी, लखनऊ।
वहीं निर्मला सीतारमन के बजट को लेकर भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता चौधरी राकेश टिकैत ने जनता टीवी से खास बातचीत की है। इस दौरान राकेश टिकैत ने कहा कि इस बजट में किसानों के लिए कुछ भी नहीं है, केवल किसानों के हाथ निराशा लगी। सुने राकेश टिकैत का क्या कुछ कहना है।
हम इस वक्त भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता व संयुक्त किसान मोर्चा के पदाधिकारी राकेश टिकैत जी के साथ मौजूद है। आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने बजट पेश किया। इस बजट पेश को लेकर पूरे देश की निगाहें बजट के ऊपर थी कि भारतीय जनता पार्टी की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण क्या बजट में किसानों के लिए क्या देती है, जिससे किसानों में जो एक रोज पार्टी के लिए बना हुआ था, सरकार के लिए बना हुआ था, वो कहीं कम हो। हम बात करते हैं राकेश टिकैत जी से, किस तरह वे बजट को देखते हैं और किस तरह की वो आशा बजट की कर रहे हैं। सर, जनता टीवी में स्वागत है।
धन्यवाद धन्यवाद।
सर, आज बजट पेश हुआ है, कैसा बजट है और किस तरह की आशा है, क्यों कौन सी रहेंगे?
देखो है नहीं बजट में कुछ भी, घुमा फिरा के वहीं जाके छोड़ दिए, उन्हें घुमाए जैसे दिल्ली दर्शन नहीं होते वे सुबह ही जा।
जी जी जी
और कई दिन पहले प्रोग्राम बनाए, हम दिल्ली में जाएंगे, दिल्ली दर्शन करेंगे, ये करेंगे। उनको ये लगता है कि जैसे हम दिल्ली में ही बड़ी बड़ी बिल्डिंगों वहीं रहेंगे।
जी।
वो गाड़ी वाला सुबह ही बैठावे, दिल्ली 5-7 जगह घुमाकर शाम को वहीं छोड़ दे उन्हें, फिर उनके वहीं।
जी।
तो ये तो दर्शन थे, ये गांव से घुमा के, पहाड़ से घुमा के, वलमाला बता के और ये कर कर फिर जाकर उनके वहीं छोड़ दिए। मिला माला होगा तो कुछ है नहीं।
किसानों के लिए क्या क्या मिला है सर और किस तरह देखते हैं?
देखो किसानों के लिए उन्होंने ये कहा कि हम अब के 2 लाख से भी ज्यादा की खरीद करेंगे, 2 लाख करोड़ रुपए से भी ज्यादा एमएसपी पे।
जी
हमने कहा भी पिछले साल आपने कितने की करी वो बता दो,
जी
और एमएसपी गारंटी कानून आप बनाओ तो उससे फायदा होगा।
जी।
इतने बहुत सी सब्सिडी देने की बात करी कि एग्रीकल्चर जो इक्विपमेंट होंगे और वो भी ड्रोन के ऊपर सब्सिडी देने की बात करी कि वो देंगे।
अच्छा, लगातार सरकार ने बजट को रेल के लिए काफी कुछ दिया है, ट्रेनों के लिए। लॉकडाउन लगा, कोरोना काल का 2-3 साल गुजर चुके हैं, लगातार ट्रेन पे इतना सारा दे दिया, तो जब कोरोना काल में ट्रेनें नहीं चल रही तो उसके लिए क्या था?
कहा वो तो भाई नहीं, ट्रेनों का दे दिया तो ट्रेन तो प्राइवेट कर दे जाते हैं ना।
जी
सरकार का पैसा लग के नए प्लेटफॉर्म बना के और प्राइवेट कंपनी को दे दिया हो।
जी
आज आप ट्रेन में जाओगे उस पर चादर, तकिया, उससे पर्दे, कंबल सब गायब है उससे ट्रेन से। क्या ट्रेनों के किराए सस्ते हुए? जो उसमें लेबर काम करते थे, जो उसमें कर्मचारी काम करते थे, उनकी सैलरियां कम हैं, वे संविदा पे हैं सब। बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज जा रही हैं जो देश की थे, जो देश को बड़ी आमदनी देते थे, वे धीरे धीरे खत्म होते जा रहे हैं। बेरोजगारी चरम सीमा पे है। ये होगा कि जो युवा क्रांति है वो देश में हो गया।
टिकैत साहब ने खुल के बातचीत की है और बताया है कि सरकार सिर्फ गोली देने के अलावा कुछ नहीं कर रही है, कोई रोजगार नहीं दे रही है, कोई विकास या किसानों के लिए जितनी उम्मीदें किसानों ने लगा के बैठे थे कि इस बजट के अंदर किसानों को काफी उम्मीदें होंगी, काफी राहत मिलेगी, वही आज ढाक के तीन पात हुए, किसानों के हाथ में कुछ भी नहीं आया है। और जो एमएसपी जो कानून था, कमेटी जो बननी थी, उसके लिए दिल्ली में 3 फरवरी को एक बैठक होने जा रही है, एक प्रेस वार्ता होने जा रही है। अगला जो भी निर्णय होगा संयुक्त किसान मोर्चा उसमें लिया जाएगा और बजट पर भी ये निगाहबान होंगे। पवन अग्रवाल, जनता टीवी, मुजफ्फरनगर।
भारत निर्वाचन आयोग ने विधानसभा चुनाव में बड़ी रैलियों और जनसभाओं की अनुमति अभी नहीं दी, जिसको देखते हुए प्रत्याशी के समर्थक डोर टू डोर प्रचार करते हुए नजर आ रहे। वहीं मसूरी विधानसभा क्षेत्र में डोर टू डोर प्रचार में समर्थकों से बातचीत की हमारे संवाददाता अजीत काम्बोज ने।
Uttarakhand विधानसभा चुनाव को लेकर 14 फरवरी को मतदान होना है, लेकिन भारत निर्वाचन आयोग ने बड़ी रैलियों को पूरी तरह से अभी भी प्रतिबंधित किया है, जिसके चलते अगर प्रत्याशियों की बात की जाए तो अपना काम कर रहे हैं, तो उनके समर्थक यहाँ पर डोर टू डोर प्रचार पर ज्यादा फोकस कर रहे हैं। और साफ है कि कैसे भी करके जनता को अपने पक्ष में करना है, बड़े रैली भले ही ना हो लेकिन डोर टू डोर के माध्यम से जनता को यहाँ पर जोड़ना होगा। प्रत्याशियों के समर्थक हमारे साथ हैं। सर, आप किस तरह से प्रचार प्रसार कर रहे हैं? बड़ी रैलियों की अनुमति नहीं है, लेकिन डोर टू डोर पर ज्यादा फोकस है।
देखिए, जो हमारी जो विपक्षी पार्टी है उन्होंने तो प्रधानमंत्री के द्वारा और सबके जो बड़े नेता हैं उनको पहले रैली करती है, उन्होंने प्री प्लान्ड है, चुनाव आयोग से मिले हुए हैं, चुनाव आयोग उनसे मिला हुआ है, लेकिन उससे हमें फर्क पड़ने वाला नहीं। कांग्रेस को, कांग्रेस की यहाँ सरकार बनने जा रही है Uttarakhand में और 60 पार होगी। हम लोग यहाँ पर जो है, क्योंकि हम ये तो है नहीं कि यहाँ पहली बार काम धरातल पर काम कर रहे हैं, लोग सारे हमारे जो लोग हैं, कार्यकर्ता हैं, सब लोग काम कर रहे हैं, लोगों से मिलते रहते हैं और लोगों के अंदर बहुत रोष है महंगाई के प्रति, वादा खिलाफी के प्रति, झूठ के प्रति, फरेब के प्रति। तो इसलिए जो है हमें लोगों को तो सिर्फ एक बार जो है लोगों से टच करना है, बाकी हम लोग अपना काम कर रहे हैं। जो झंडा, बैनर, पोस्टर जो भी हम लोग हैं, तो हम सब लोग घर घर जाके झंडे भी लगा रहे हैं ऊपर, और सब हम लोग जो है उनका जो हमारी अपील है, हम अपील को भी आपके माध्यम से यहाँ से ये जो हमारी अपील है हम लोगों को दे रहे हैं, ये सारी अपील जो हम लोग यहाँ से भेज रहे हैं। तो निसंदेह जनता जो है इस बार जो है आप कांग्रेस को मौका देगी, गोदावरी थापली को यहाँ से मौका देगी और भारी बहुमत से यहाँ से विजयी करेगी।
और भी लोग हमारे साथ हैं, आप किस तरह से प्रचार प्रसार कर रहे हैं? हालांकि प्रत्याशी आपके साथ नहीं, आप खुद से डोर टू डोर कर रहे हैं, किस तरह से जनता को अपनी तरफ कर रहे हैं?
देखिए, मसूरी की जो आम जनता है वो अब जाग चुकी है। देखिए, आप जो यहाँ पर विधायक यहाँ पर जो वर्तमान में थे, यहाँ पर मंत्री भी थे, लेकिन इस क्षेत्र की आप दशा देखिए कि मुख्यमंत्री आवास से 10 किलोमीटर दूर होने के बावजूद भी यहाँ पर ना तो बस की सेवा है। यहाँ पर युवाओं के रोजगार की हम बात करें, युवाओं के रोजगार के लिए एक भी घर से कोई व्यक्ति हमें बता दे कि विधायक या मंत्री जी ने उनके रोजगार में मदद की हो, कहीं किसी को रोजगार लगाया हो, सभी जो है रोजगार विहीन है। लेकिन कांग्रेस का ये वादा है कि जैसे ही कांग्रेस सत्ता में आएगी यहाँ पर जो है युवाओं को रोजगार मिलेगा, जो यहाँ की जो मूलभूत सुविधाएं हैं उनको पूरा करने में जो है कांग्रेस जो है तत्पर रहेगी।
तो ये थे डोर टू डोर प्रचार प्रसार में लगे हुए प्रत्याशी के समर्थक। साफ है कि भले ही सरकार के वादे दावे कुछ भी हो, लेकिन जो धरातलीय हकीकत है वो सबके सामने है और इसी को लेकर आम जनता से वोट भी मांगा जा रहा है। कैमरामैन रुपेश नेगी के साथ अजीत काम्बोज, जनता टीवी, देहरादून।
चलिए अब देखते हैं 5 मिनट में 25 खबरें फटाफट अंदाज में। बुलंदशहर में विवाहिता की संदिग्ध परिस्थितियों में अपने ही कमरे में शव मिला। मृतका के परिजनों का आरोप, दहेज की मांग पूरी न करने पर गला दबाकर की गई हत्या। विधानसभा चुनाव को लेकर गाजीपुर पुलिस ने चलाया चेकिंग अभियान। 2 अभियुक्तों को गिरफ्तार कर 11 अवैध असलाह किया बरामद। बदायूं में चुनाव के मद्देनजर जिलाधिकारी ने पुलिस अधीक्षक ने चलाया चेकिंग अभियान, आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए। आगरा फतेहाबाद मार्ग पर तेज रफ्तार कार ने बाइक को मारी टक्कर, बाइक सवार 2 लोग गंभीर रूप से घायल, घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में किया गया भर्ती। बाराबंकी में खनन माफियाओं के खिलाफ जिला प्रशासन ने की बड़ी कार्रवाई। जिले के 4 खनन माफियाओं को कुल 4,08,45,989 रुपए की संपत्ति जब्त। अलीगढ़ में किसान निधि के लाभ से वंचित किसान, किसान निधि का रुपया अधिकारियों की मिलीभगत से दूसरे के खाते में भेजा जा रहा। पीड़ित किसान ने जिलाधिकारी से लगाई मदद की गुहार। लखीमपुर में नाले में पड़ा मिला 14 साल के मासूम का शव। आक्रोशित ग्रामीणों ने हत्या आरोपी को पकड़कर पुलिस के हवाले किया। ललितपुर में चेकिंग के दौरान स्कूटी से 10 लाख रुपए की नकदी बरामद, पुलिस पैसे जब्त कर आगे की कार्रवाई में जुटी। हरदोई में कूड़े के ढेर पर पड़ा मिला नवजात शिशु, रोने की आवाज सुनकर ग्रामीणों ने पुलिस को दी सूचना, पुलिस ने बच्चे को अस्पताल में किया भर्ती। बांदा में तेज रफ्तार लोडर अनियंत्रित होकर ट्रैक्टर ट्रॉली से भिड़ा, चालक के जिंदा जलकर दर्दनाक मौत, पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। मथुरा में विश्राम घाट पर कपड़े की दुकान में लगी आग, आग के चलते लाखों रुपए का जलकर सामान हुआ खाक, शॉर्ट सर्किट होने की वजह से लगी आग। बागपत में ईंट भट्टे पर मकान की छत गिरने से बड़ा हादसा, मलबे में दबने से मजदूर परिवार की 3 बेटियों की दर्दनाक मौत, भट्ठा मालिकों के खिलाफ कार्रवाई की मांग। बहराइच के 5वें चरण के लिए आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू, 1 फरवरी से 8 फरवरी तक होगा नामांकन, 9 फरवरी को नामांकन पत्रों की जांच, 11 फरवरी तक उम्मीदवार वापस ले सकते हैं अपने नाम।
फर्रुखाबाद में दबंगों का युवक का सरे बाजार पीटते हुए वीडियो वायरल। वायरल वीडियो में दबंगों ने युवक को लात घूंसों और बेल्टों से की जमकर पिटाई। श्रावस्ती में जिला निर्वाचन अधिकारी और पुलिस अधीक्षक ने मतदान केंद्रों का किया निरीक्षण। दिव्यांग मतदाताओं की विशेष व्यवस्थाएं किए जाने के निर्देश। हापुड़ की धलौना विधानसभा से बीएसपी प्रत्याशी वासिद अली को गांव में खदेड़ने का वीडियो वायरल। बुजुर्ग ने पैसे देकर चुनाव लड़ने और जमीन पर 5 लाख रुपए मांगने का लगाया आरोप। प्रतापगढ़ में तेज रफ्तार कार गिट्टी में फिसलने से चलते ट्रक टकराई और कार चालक की हालत गंभीर, जिला अस्पताल में किया गया भर्ती। रायबरेली में ऑटो पार्ट्स की दुकान में लगी भीषण आग, कड़ी मशक्कत के बाद दमकल कर्मियों ने आग पर पाया काबू, दुकान में लाखों का सामान जलकर हुआ खाक। ललितपुर में दबंग शोहदे से परेशान छात्रा ने एसपी से लगाई न्याय की गुहार। पीड़ित छात्रा ने दबंग पर लगाया अश्लीलता और छेड़खानी का आरोप। बिजनौर में भूमाफियाओं के खिलाफ हंगामा, सरकारी जमीन पर किए जा रहे अवैध निर्माण को लेकर लोगों ने किया विरोध। एटा में मानवता को शर्मसार करने वाला मामला आया सामने, स्कूल में दो मासूमों को बेल्टों से पीट पीट कर करी हत्या। हमीरपुर में मशीनों से किया जा रहा अवैध खनन, ग्राम प्रधान से हो रहे अवैध खनन को जल्द से जल्द बंद कराने की मांग। अलीगढ़ में विधानसभा चुनाव को लेकर प्रशासनिक अधिकारियों और पुलिस चलाया चेकिंग अभियान, पोलिंग बूथ और शराब की दुकानों को किया गया चेक। ललितपुर में पुलिस ने 25,000 के फरार इनामी बदमाश को किया गया गिरफ्तार। 5 साल पहले ट्रक ड्राइवर की हत्या कर ट्रक सहित फरार हो गया था बदमाश। चंदौली में बैंक से चोरी होने के बाद लोगों का फूटा गुस्सा, बैंक के बाहर पीड़ित उपभोक्ताओं ने बैंक और पुलिस के खिलाफ किया विरोध।